बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Class ninth, chapter one biology, lecture number two. बच्चों, हमने पिछले लेक्चर में ब्रांचेस ऑफ बायोलॉजी के बारे में पढ़ा था और इस लेक्चर में हम कोशिश करेंगे कि चैप्टर वन कंप्लीट कर लिया जाए। इसका जो नेक्स्ट टॉपिक है जो आज हम पढ़ेंगे वो है बायोलॉजिकल मेथड्स। ये बायोलॉजिकल मेथड्स वही है जिसे साइंटिफिक मेथड भी कहते हैं और आपकी केमिस्ट्री की किताब में इसे साइंटिफिक अप्रोच भी कहा जाता है। ये वही मेथड है और तकरीबन साइंस की तमाम ब्रांचेस का एक ही तरीक़ाकार है। एक्चुअली ये तरीक़ा जिसे हम बायोलॉजिकल मेथड कहते हैं, ये वो तरीक़ा है जिसमें बायोलॉजी के शोबे में रिसर्च की जाती है और मुख्तलिफ़ किस्म के जो मामलात हैं, मसाइल हैं, प्रॉब्लम्स हैं, ऑब्जर्वेशंस हैं, उनकी किस तरीके से रिसर्च करके उनके ऊपर एक फ़ाइनल कंक्लूजन जो है वो हासिल की जाती है। ये हम इसमें बायोलॉजिकल मेथड में पढ़ेंगे। बायोलॉजिकल मेथड बेसिकली है क्या? ये है रिसर्च मेथड इन बायोलॉजी और इसके चार या पाँच या छः स्टेप्स होते हैं, लेकिन इन जितने भी स्टेप्स हों लेकिन इसमें ऑब्जर्वेशन, एक्सपेरिमेंट और हाइपोथेसिस जो हैं वो ऑलमोस्ट सेम हैं। जितने भी मेथड्स हैं इन सब में ये सारी बुनियादी जो स्टेप्स हैं वो तकरीबन एक ही जैसे हैं। तो इसका जो फर्स्ट स्टेप है वो है ऑब्जर्वेशन। ऑब्जर्वेशन को आप इस डायग्राम में भी देख रहे हैं कि सबसे पहले कोई भी प्रॉब्लम हमारे सामने आता है तो हम उसे ऑब्ज़र्व करते हैं। ऑब्जर्वेशन बहुत इम्पोर्टेंट है। ऑब्जर्वेशन का मतलब सिर्फ देखना नहीं, बल्कि उसके हर लिहाज से उसके बारे में जितनी भी नॉलेज है उनको कलेक्ट करना है, चाहे वो हमारे सेंसरी ऑर्गन्स के ज़रिए हो, चाहे वो माइक्रोस्कोप के ज़रिए हो, चाहे वो किसी भी तरीके से उस इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करना ऑब्जर्वेशन कहलाता है। ऑब्जर्वेशन में बुनियादी तौर पे आपके सामने एक मसला है जिसको आप केयरफुली ऑब्ज़र्व कर रहे हैं। मिसाल के तौर पर अगर एक ग्रास लैंड है और उसमें मुख्तलिफ़ दरख्त भी उगे हुए हैं और वो एक ही जैसे दरख्त हैं, उनमें से एक दरख्त के पत्ते अगर पीले पड़ते जा रहे हैं और वो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो दरख्त अपनी जो हेल्थ है वो ख़त्म करता जा रहा है, तो ये हमारी ऑब्जर्वेशन है। तो यहाँ हम ये सवाल उठाएंगे कि इस दरख्त में ऐसा क्या मसला आ गया है कि जिसकी वजह से ये बाकी इस ग्रास लैंड के बाकी दरख्तों के मुकाबले में इसमें ये तब्दीलियाँ हमें नज़र आ रही हैं। ये हमारी ऑब्जर्वेशन है। ऑब्जर्वेशन के बाद कुछ क्वेश्चंस अराइज होते हैं। इन क्वेश्चंस को हम बहुत केयरफुली सेलेक्ट करते हैं और इन इन, इन क्वेश्चन में बेसिकली ये है कि वाई यानी क्यों हो रहा है और हाउ यानी कैसे हो रहा है और मतलब इसका मैकेनिज़्म क्या है, ये तमाम चीज़ें हैं। उसके बाद फिर उस ऑब्जर्वेशन और क्वेश्चन की बुनियाद पर हम हाइपोथेसिस क्रिएट करते हैं। हाइपोथेसिस क्या है? ये एक ऐसा स्टेटमेंट है जिसे एक्सपेरिमेंटली वेरीफाई तो नहीं किया गया, लेकिन ये याद रखिए कि उर्दू में इसको असल में मफरूज़ा कहते हैं, तो मफरूज़ा के लफ्ज़ से थोड़ी सी कंफ्यूजन होती है कि शायद ये कोई फ़र्ज़ की हुई चीज़ है, लेकिन ये फ़र्ज़ की हुई चीज़ नहीं होती, बल्कि ये एक ऐसा स्टेटमेंट होता है जो कि एक साइंटिस्ट अपनी पास्ट नॉलेज और अपनी जितनी भी इस इसके हवाले से उसके पास डाटा है उस सब की बुनियाद पर जो जिस नतीजे पर वो पहुंचता है उसको हाइपोथेसिस कहते हैं। ये जो नतीजा है ये एक्सपेरिमेंटली वेरीफाइड नहीं होता, आ, लेकिन इसमें जैसे उस दरख्त के बारे में साइंटिस्ट ये सोचे कि यहाँ इसकी जो रूट्स हैं यहाँ पर कुछ इंसेक्ट हैं जो कि इसकी रूट्स को नुकसान पहुँचा रहे हैं और इसी वजह से इसमें ये प्रॉब्लम आ रहा है। या दूसरा वो सवाल ये हाइपोथेसाइज कर सकता है कि हो सकता है कि इस प्लांट को पानी ठीक तरीके से ना मिल रहा हो या लाइट का कोई प्रॉब्लम हो या कोई इस तरह का फर्टिलाइज़र का कोई प्रॉब्लम हो। ये सारे इसके हाइपोथेसिस हैं। ज़ाहिर है कि इनमें से कोई भी एक्सपेरिमेंटली वेरीफाइड नहीं है, लेकिन इसमें कोई भी ऐसा नहीं है जो कि लॉजिक और अकल के ख़िलाफ़ हो। तो हाइपोथेसिस के बाद हम उस हाइपोथेसिस को वेरीफाई करने के लिए एक्सपेरिमेंट करते हैं। ये इसका अगला स्टेप है और ये लाजमी है। ये बात याद रखिए कि साइंस में और जो दूसरी ब्रांचेस हैं इल्म की, जैसे फ़िलासफ़ी है और सोशल साइंसेज हैं, इनमें एक डिफरेंस ये होता है कि इसमें एक्सपेरिमेंट का डिफरेंस होता है कि साइंस में जब तक किसी भी फैक्ट को एक्सपेरिमेंटली वेरीफाई ना कर लिया जाए, हम उसको एक्सेप्ट करने या रिजेक्ट करने का फ़ैसला नहीं कर सकते। एक्सपेरिमेंट के बाद फिर उसको केयरफुली एनालाइज किया जाता है, उसके रिज़ल्ट्स को, उसके तमाम एस्पेक्ट्स को, और इसका बाकायदा रिकॉर्ड रखा जाता है, डाटा बनाया जाता है, उसका रिकॉर्ड रखा जाता है और उस एक एक स्टेप को, एक एक डाटा को अच्छे तरीके से उसका तज्ज़िया किया जाता है, उसको एनालाइज किया जाता है और उसके एनालिसिस के बाद साइंटिस्ट जो है किसी नतीजे पर पहुंच जाता है। अब ये नतीजा जो है बहुत ज़्यादा यूनिवर्सल भी हो सकता है और बहुत ज़्यादा ऐसा भी हो सकता है कि वो सिर्फ एक सिचुएशनल हो। जैसे उस प्लांट के बारे में उसको अगर फ़र्ज़ करें कि एक्सपेरिमेंट से ये पता चला कि उसकी रूट्स में जो है इंसेक्ट हैं, तो ये उसका एक सिचुएशनल कंक्लूजन है। लेकिन यहीं से एक साइंटिस्ट जो है ना, ये एक यूनिवर्सल कंक्लूजन भी बना सकता है कि अगर इस कैटेगरी के इंसेक्ट किसी भी प्लांट की रूट्स पर अटैक करते हैं तो वो प्लांट जो है हेल्दी नहीं रहता।
तो अगर इस यूनिवर्सल फैक्ट को और इसके लिए फिर बहुत सारे और एक्सपेरिमेंट भी करने पड़ते हैं, सिर्फ एक ही एक्सपेरिमेंट से काम नहीं चलता। तो अगर बहुत सारे एक्सपेरिमेंट करने के बाद एक ही नतीजा सामने आए तो फिर उसे थ्योरी का नाम दिया जाता है। इसे थ्योरी भी कह सकते हैं, इसे साइंटिफिक लॉ भी कह सकते हैं और इसे प्रिंसिपल भी कह सकते हैं। ये तकरीबन तीनों अल्फाज जो हैं एक दूसरे के मुतरादिफ़ हैं और एक दूसरे के बदले इस्तेमाल किए जा सकते हैं। थोड़ा सा इसमें मा, मामूली सा फ़र्क है, लेकिन वो फ़र्क हम यहाँ पर डिस्कस नहीं करेंगे। तो ये बायोलॉजिकल मेथड्स हैं जिसमें आपने देखा कि साइंटिस्ट किस तरीके से रिसर्च करके किसी भी नतीजे पर पहुँचता है। तो बच्चों, यहाँ आपको एक बात बतानी है कि अगर आप अपनी ज़िंदगियों में यही रवैया अपना लें और यही मेथड जो है अपना लें तो आपकी ज़िंदगी बड़ी लॉजिकल, बड़ी आसान हो सकती है। मिसाल के तौर पर बहुत सारी सोशल मीडिया पर जो अफवाहें चल रही होती हैं कि ऐसा करने से वैसा हो जाएगा और जैसे कोरोना की बीमारी है इसका ये ट्रीटमेंट है और फ़लाँ ट्रीटमेंट है, तो अगर हम इसको साइंटिफिक मेथड से अगर हम इसको ऑब्ज़र्व करें तो हमारी ज़िंदगियाँ बहुत आसान हो जाएंगी और हम किसी गलत अफवाहों में और इन चीज़ों पर फिर कान नहीं धरेंगे। इस लिहाज से बायोलॉजिकल मेथड की हमारी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है कि ये हमें एक थिंकिंग स्टाइल देती है कि आपको ज़िंदगी किस तरीके से गुजारनी है और ज़िंदगी में आपने किन किन बातों को कितनी अहमियत देनी है और आपका जो वे ऑफ थिंकिंग होगा वो किस तरह का होगा। अब हम नेक्स्ट टॉपिक पर आते हैं। ये है ओरिजिन ऑफ लाइफ। असल में ये एक ऐसा टॉपिक है जो साइंटिस्ट हमेशा उनके लिए एक सुलगता हुआ ये सवाल रहा है कि ज़िंदगी का आगाज़ कैसे हुआ। ज़मीन पर ज़ाहिर है कि हमारी पूरी यूनिवर्स बहुत बड़ी है और इसमें ज़मीन ही वाहिद सयारा है इंसानी इल्म की हद तक जहाँ ज़िंदगी मौजूद है। तो बच्चों, एक बात याद रखिए, यहाँ ये सवाल नहीं है कि ज़िंदगी किसने पैदा की, ये तो हम सबको अच्छी तरह पता है कि इस ज़मीन पर ज़िंदगी का खालिक और मालिक अल्लाह ताला है, खालिक कायनात है। लेकिन अल्लाह ताला ने उस किस तरीके से, क्या प्रोसीजर था, क्या मैकेनिज़्म था, किस तरीके से ज़िंदगी ज़मीन पर पैदा की, ये असल में हमारा असल सवाल है। और इंसान को इसके लिए अल्लाह ताला ने अकल दी है और सोचने समझने की सलाहियतें दी हैं और साथ ही साथ कुरान पाक में ये भी इरशाद फरमाया है कि तुम गौर व फ़िक्र करो, गौर व फ़िक्र करके इस नतीजे पर पहुंचो कि ये अल्लाह की बनाई हुई कायनात जो है इसमें तुम्हें क्या क्या राज नज़र आ रहे हैं, क्या क्या असरार नज़र आ रहे हैं, वो सारे राज जो हैं उनसे पर्दे तुम उठाओ और उनको, उन राज़ों को बेनकाब करो। और इस तरह यही इंसानियत के लिए किसी भी पढ़े लिखे बाशऊर इंसान का सबसे बड़ा एक मकसद हो सकता है। तो ज़िंदगी का आगाज़ कैसे हुआ, ये एक बड़ी अहम चीज़ है। इस सिलसिले में आपकी अगर हम सिलेबस तक अगर हम अपने आप को महदूद रखें तो याद रखिए कि यहाँ दो कॉन्सेप्ट्स हैं, दो थ्योरीज़ हैं ज़िंदगी के आगाज़ के बारे में, बल्कि मैं इनको थ्योरी की बजाय हाइपोथेसिस कहूँ तो ज़्यादा बेहतर है। तो ये दो हाइपोथेसिस हैं, इनमें से फर्स्ट हाइपोथेसिस है Abiogenesis, Abiogenesis और दूसरा है Biogenesis. यानी ये दो ऐसे हाइपोथेसिस या थ्योरीज हैं जिनसे हम आ, ये जान सकते हैं कि ज़मीन पर ज़िंदगी का आगाज़ कैसे हुआ। याद रखिए यहाँ सवाल है कि कैसे हुआ, ये नहीं सवाल कि किसने किया, ये बात याद रखिएगा। तो ज़मीन पर ज़िंदगी का आगाज़ कैसे हुआ, यहाँ आपकी दिलचस्पी के लिए एक दो पॉइंट आपको मालूम होना ज़रूरी हैं, और वो ये है कि हमारी जो ज़मीन है वो काफ़ी ज़्यादा कदीम है। चार अरब साठ करोड़ साल ये हमारी ज़मीन की उम्र है। कितनी है? चार अरब साठ करोड़ साल। और ज़मीन पर ज़िंदगी का आगाज़ जो है वो तीन अरब सत्तर करोड़ साल पहले हुआ। यानी ज़मीन पैदा होने के तकरीबन तकरीबन नब्बे करोड़ साल तक ज़मीन पर ज़िंदगी का कोई नामो निशान हमें नहीं मिलता। तो ये दो थ्योरीज़ हैं, एक है Abiogenesis और दूसरी है Biogenesis. इनको हम वन बाय वन तफसील से पढ़ेंगे। तो सबसे पहले इसमें Abiogenesis, Abiogenesis में ये लफ्ज़ जो ए लगा है या हरफ जो ए लगा है, इसकी बड़ी अहमियत है। ए का मतलब ग्रीक लैंग्वेज में किसी भी लफ्ज़ के साथ अगर शुरू में लगा दिया जाए तो इसका मतलब होता है नॉट, यानी Biogenesis और Abiogenesis. तो Biogenesis का अपोजिट अगर बनाना हो तो ये होगा Abiogenesis, यानी नॉट Biogenesis. Abiogenesis का सिंपल जो मफहूम है वो ये है कि life from non living things. इस थ्योरी के मुताबिक ज़िंदगी बेजान चीज़ों से पैदा हो सकती है। ये वैसे तो अरिस्टोटल ने, यूनानी जो मुफक्किर था, उसने ये थ्योरी पेश की थी और उसने कहा था, उसने मिसाल दी थी कि जैसे गोश्त में कीड़े वगैरह पैदा हो जाते हैं, तो इस तरह से बेजान चीज़ों में से ज़िंदगी पैदा हो सकती है। लेकिन ज़ाहिर है कि ये काफ़ी नहीं है। असल बात तो ये है कि ज़िंदगी पहली बार कैसे पैदा हुई। तो पहली बार ज़िंदगी जो है ज़मीन पर आई तो वो कैसे पैदा हुई, किसी जानदार से या बेजान से? तो इस हवाले से साइंटिस्ट का नुक्ता नज़र ये है कि पहली बार ज़िंदगी Abiogenesis से पैदा हुई और उसके बाद जो लाइफ है वो लाइफ फ्रॉम लाइफ है, इस यानी ज़िंदगी से ही ज़िंदगी पैदा होती चली गई। तो Abiogenesis का मतलब क्या है? Abiogenesis का मतलब ये है कि ज़िंदगी बेजान चीज़ों से पैदा हो सकती है। उसके बाद दूसरी थ्योरी है Biogenesis। Biogenesis थ्योरी ये कहती है कि life is not possible from non living things, life is only possible from living things. ज़िंदगी सिर्फ ज़िंदगी से ही पैदा हो सकती है, लाइफ फ्रॉम लाइफ। जैसे आपने देखा कि अंडे से चूज़ा निकलता है और अंडा भी ज़ाहिर है कि लिविंग थिंग है और चिक भी जो है वो लिविंग थिंग है, और ज़ाहिर है कि अंडा जो है ख़ुद ब खुद वजूद में नहीं आ जाता, बल्कि अंडा जो है वो मुर्गी अंडा देती है और उसके बाद मुर्गी भी ज़ाहिर एक जानदार है। तो ये सिलसिला एक चला आ रहा है और इस तरीके से ज़िंदगी ज़िंदगी से ही पैदा हो सकती है। लेकिन ज़ाहिर है कि यहाँ सवाल पैदा होता है कि दुनिया का सबसे पहला अंडा किसने दिया होगा या सबसे पहले मुर्गी कैसे पैदा हुई होगी। तो ये बड़ा एक क्लासिकल क्वेश्चन है, इसको हम बाद में इंशाल्लाह कभी डिस्कस करेंगे कि दुनिया में अंडा पहले आया या मुर्गी पहले आई। बहरहाल सवाल मैंने आपके जहन में डाल दिया है, आप भी गौर कीजिएगा। तो बहुत ही अहम ये सवाल है और इस पर बहुत वर्क हुआ है, रिसर्च हुई है और साइंटिस्ट ने बड़ी बड़ी इस पर किताबें लिखी हैं। तो दो थ्योरीज आपके सामने आ गई, एक Abiogenesis और दूसरी Biogenesis। Abiogenesis का मतलब ये है कि life from non living things और Biogenesis का मतलब है लाइफ फ्रॉम लिविंग थिंग्स। इस सिलसिले में कुछ एक्सपेरिमेंट्स हैं जो मुख्तलिफ साइंटिस्ट ने परफॉर्म किए और अगर हम आपके सिलेबस तक रहें तो तीन एक्सपेरिमेंट्स बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। इनमें से पहला जो एक्सपेरिमेंट है वो रेडीज़ एक्सपेरिमेंट है। ये रेडी नामी साइंटिस्ट था जो कि इटालियन साइंटिस्ट था। 1668 में इसने अपना एक्सपेरिमेंट पेश किया और एक्चुअली इसने जो प्रूव किया है वो है Biogenesis. यानी इसने ये बताया है कि लाइफ जो है नॉन लिविंग थिंग्स से पैदा नहीं हो सकती। जैसा कि अरिस्टोटल ने कहा था कि गोश्त में कीड़े पैदा हो जाते हैं, तो इसने रेडी ने डिसाइड किया कि क्यों ना हम ऐसा करें कि गोश्त पर ही एक्सपेरिमेंट का आगाज़ करें। तो उसने अपने एक्सपेरिमेंट का आगाज़ किया और उसके लिए उसने मुख्तलिफ़ जार्स के सेट लिए। जो पहले तीन जार्स का सेट था उसमें गोश्त रखा गया। ये गोश्त किसी मतलब गोश्त का टुकड़ा भी हो सकता है या किसी जानवर को मार के, जैसे सांप या मछली को मार के भी रखा जा सकता है। बाज़ डायग्राम में आपने देखा होगा कि मरे हुए सांप भी रखे हुए हैं या मरी हुई मछलियाँ भी रखी हुई हैं, तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। मतलब ये कि मुर्दा एक चीज़ यहाँ पर रखी हुई है और उसने देखा कि कुछ अरसे में इसमें कीड़े पैदा हो गए, लेकिन ये उसने देखा कि असल में ये कीड़े जो हैं ये मक्खियों के लार्वा हैं, क्योंकि खुली बोतलें थी, इसमें मक्खियाँ आ रही थीं, ये देखा आपने मक्खियाँ आ रही हैं, तो इससे फिर इनके लार्वा यानी मैगट्स पैदा हुए और ये जो है छोटी छोटी सुंडियाँ हैं जो इस पर पैदा हो गई। फिर उसने डिसाइड किया कि क्यों ना इसको जाली के कपड़े से ढक दिया जाए, तो उसने जालीदार कपड़े से ढक दिया। उसने देखा कि मक्खियाँ अब भी आईं और उन्होंने अंडे भी दिए, लेकिन चूंकि वो गोश्त तक नहीं जा सकें इसलिए वो अंडे जो हैं वो जाली के ऊपर ही थे और वहीं पर लार्वा यानी मैगट्स पैदा हुए। तो उससे उसने साबित किया कि गोश्त से लार्वा या किसी किस्म की लाइफ पैदा नहीं होती, बल्कि ये जो लाइफ है ये सिर्फ लाइफ से ही पैदा होती है। फिर उसने फर्दर इसको सील करके भी इस एक्सपेरिमेंट को रिपीट किया, तो उसने देखा कि ना तो यहाँ फ्लाइज आई और ना ही इसमें किसी किस्म के लार्वा गोश्त में पैदा हुए और ना ही किसी किस्म के लार्वा इसकी कैप के ऊपर पैदा हुए, क्योंकि ज़ाहिर है कि यहाँ मक्खियों ने अप्रोच ही नहीं किया था। यहाँ से कंफर्म हो गया कि abiogenesis is not correct, only biogenesis is correct, यानी ज़िंदगी जो है ज़िंदगी से ही पैदा हो सकती है, बेजान चीज़ों से कभी ज़िंदगी पैदा नहीं हो सकती। ये था रेडी का एक्सपेरिमेंट। और उसके कुछ अरसे के बाद एक और साइंटिस्ट ने एक्सपेरिमेंट किया, नीडम्स एक्सपेरिमेंट। ये 1748 है और ये अंग्रेज़ साइंसदान था। इसका जो रुझान था वो बुनियादी तौर पे Abiogenesis की तरफ था और इसी चीज़ को ये साबित करना चाहता था कि लाइफ जो है नॉन लिविंग थिंग से पैदा हो सकती है या नहीं हो सकती। तो इसके लिए इसने एक सिंपल सा एक्सपेरिमेंट किया। इसने गोश्त का एक शोरबा लिया, ग्रेवी ली और मतलब गोश्त को अच्छी तरह बॉयल किया, उससे जब उसका शोरबा सा बन गया तो उसके बाद उसने उस शोरबे को रख दिया। कुछ अर्से के बाद जब उसने माइक्रोस्कोप से इनको एनालाइज किया तो पता ही चला कि इसके अंदर बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स पैदा हो गए, बहुत सारे और इस तरह की लिविंग थिंग्स भी इसमें आ गई। तो इससे ये बड़ा एक्साइटेड हुआ। इसने कहा कि ये तो बड़ा ज़बरदस्त काम हो गया और हमें पता चल गया कि लाइफ जो है अब यहाँ तो कोई मक्खियाँ वगैरह भी नहीं आई, बल्कि उसने कपड़े से हल्का सा इसको ढक भी दिया था। तो ये ढक भी दिया है, सब कुछ हो गया है, लेकिन अब इसमें जो जरासीम अगर पैदा हो गए हैं तो इसका मतलब ये है कि जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, छोटी जो मखलूक है, वो living thing, non living thing से पैदा हो सकती है। लेकिन बाद में जल्द ही इस एक्सपेरिमेंट की खामी साइंटिस्ट के सामने आ गई, तो उन्होंने ये किया कि वैसा ही शोरबा लिया, वही ग्रेवी ली और सब कुछ वैसे ही किया, लेकिन इस दफ़ा उन्होंने कॉनिकल फ्लास्क को ये किया कि मजबूती से सील कर दिया, कॉर्क लगा के और उसके किनारों को अच्छे तरीके से एयर टाइट कर दिया और मुकम्मल तौर पे सील जब कर दिया तो उसके बाद ये नोट किया गया कि अब इसमें किसी किस्म के माइक्रो ऑर्गेनिज्म पैदा नहीं हुए, किसी किस्म की लाइफ पैदा नहीं हुई। तो उल्टा समझ लें कि ये एक्सपेरिमेंट तो Biogenesis को प्रूव करता है। अगर इस, इसने नीडम का जो इसमें इरादा था वो ये था कि इस एक्सपेरिमेंट से वो Abiogenesis को प्रूव करें, लेकिन ये एक्सपेरिमेंट उल्टा हो गया और इसने Biogenesis को प्रूव किया। फिर ये सिलसिला चलता रहा, बीच में कुछ और साइंटिस्ट भी आए, लेकिन जो हतमी और बिल्कुल फाइनल फैसला कर दिया था वो फ्रेंच साइंटिस्ट लुइस पास्चर ने किया। लुई पास्चर है वैसे इसका नाम, जो लिखा लुइस जाता है लेकिन इसे पढ़ा लुई जाता है, लुई पास्चर। ये एक बहुत बड़ा नाम है, बहुत बड़ा साइंटिस्ट है। 1864 में अगर आपको दिलचस्पी हो तो इनके मज़ीद कारनामे आप स्टडी कर सकते हैं, नेट पे भी देख सकते हैं और आपको बहुत सी जगहों पे इनके इनका नाम मिलेगा। इसने जो एक्सपेरिमेंट किया, क्योंकि उस ज़माने तक माइक्रोस्कोप बहुत ज़्यादा अच्छी हालत में इम्प्रूव हो चुकी थी, इन्वेंट तो खैर 1600 समथिंग में हो गई थी, लेकिन वो बहुत आला क्वालिटी की माइक्रोस्कोप जो है इस ज़माने में दस्तयाब थी। तो इसने जो अपना एक्सपेरिमेंट किया वो तकरीबन नीडम से मिलता जुलता है, लेकिन इसने जो फ्लास्क ली, राउंड बॉटम फ्लास्क ली और उसकी जो नेक थी वो इस तरीके से बेंट थी, ये बिल्कुल बेंट इसकी नेक है। तो उसने ये किया कि उसमें पानी को या कोई भी चीज़ उसने ली, भले आप शोरबा ले लें कुछ भी, उसको अच्छी तरह बॉयल कर लें। बॉयल करने के बाद आप उस जब फ्लास्क को छोड़ देंगे तो काफ़ी अरसे तक छोड़ देने के बावजूद उसके अंदर किसी किस्म के बैक्टीरिया पैदा नहीं हुए, क्योंकि बैक्टीरिया के लिए मुमकिन नहीं था कि वो इस रूट को अपनाते हुए ऊपर तक जाएं। तो इस तरीके से उसमें बैक्टीरिया पैदा नहीं हुए, यानी इससे उसने साबित किया कि जो लाइफ है वो इसके अंदर नहीं पैदा होती, बल्कि ये बाहर से ही आती है, बाहर से ही आ सकती है, इसके अंदर पैदा नहीं हो सकती। फिर उसने इस एक्सपेरिमेंट को थोड़ा सा रिपीट भी किया। उसने ये किया कि इसको वैसे ही बॉयल किया, बॉयल करने के बाद इसकी नेक यहाँ से ब्रेक कर दी और इसको ओपन कर दिया। अब उसने देखा कि बैक्टीरिया पैदा हो गए हैं, तो ये साबित हुआ कि ये बैक्टीरिया इसके अंदर से नहीं आए, बल्कि ये बैक्टीरिया बाहर से ही पैदा हुए हैं।
फिर उसने थोड़ी सी मॉडिफिकेशन ये की कि फिर हीट अप्लाई की। अब कि उसने ये किया कि इस तरह से इसको फ्लास्क को बेंड किया कि इसका जो लिक्विड है ये इसकी नेक के अंदर भी थोड़ा सा चला गया। तो अब बैक्टीरिया को एक रूट मिल गया कि वो इस लिक्विड में बस बैक्टीरिया को यहाँ तक आना है, उसके बाद वो इस लिक्विड के साथ फ्लो करते हुए अंदर आ सकते हैं बासानी। तो यहाँ पर भी उसने देखा कि इसमें बैक्टीरिया पैदा हो गए। तो यहाँ उसने तकरीबन ये हमेशा हमेशा के लिए साबित कर दिया कि life is not possible from non living thing. ये सिर्फ लिविंग थिंग से ही आ सकती है। लेकिन बहरहाल हमारा जो सबसे पहला सवाल था कि पहली बार ज़िंदगी कैसे वजूद में आई, वो अभी भी वो, वो सवाल बरकरार है। वो इंशाल्लाह आप बड़ी क्लासेस में जाकर जब आपकी बायोकेमिस्ट्री की नॉलेज बहुत अच्छी हो जाएगी तो आप इस सवाल का जवाब आपको लाजमी मिल जाएगा। इस हवाले से मैंने कुछ तहरीरें भी लिखी हैं, तो वो आ, कभी इंशाल्लाह मौका मिला तो वो आपके गोश गुजार करूँगा। तो यहाँ ये हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया है और आप सबका बहुत शुक्रिया कि आपने इसको पूरा अटेंड किया है। अब ये है कि इसके जो क्वेश्चन आंसर हैं वो आपको नोट्स में मिल जाएंगे, वो आप देख लीजिएगा, उनको समझ लीजिएगा और रट्टा मत लगाइएगा, उसको समझ के जो है उसको ज़हन नशीन कर लीजिएगा ताकि आप अपने ऑन वर्ड्स में लिख सकें। ये बात मेरी याद रखिएगा कि रट्टा लगाने वाले को ज़िंदगी में मैंने कभी भी किसी बड़ी पोजीशन पर या किसी अच्छे ग्रेड पर जाते हुए नहीं देखा। रट्टा लगाने वाला मेहनत भी बहुत ज़्यादा करता है, लेकिन ये है कि उसका आउटपुट भी बहुत कम होता है। अगर आप समझ के अच्छे तरीके से उसको अपने ऑन वर्ड में लिखेंगे, और ऑन वर्ड में लिखने के लिए आपको अपनी इंग्लिश थोड़ी बेहतर करनी पड़ेगी, स्पेलिंग अपनी इम्प्रूव करें, अपनी ग्रामर इम्प्रूव करें, अपनी राइटिंग इम्प्रूव करें। ये तीन चीज़ें जब आप इम्प्रूव कर लेंगे तो इंशाल्लाह फिर दुनिया में कोई आपका मुकाबला नहीं कर सकेगा और आप फिर कामयाबियों पर कामयाबियां हासिल करते चले जाएंगे। और रोज़ाना दो तीन घंटे पढ़ लेना आपके लिए काफ़ी है। बाकी आपके पास पूरा बीस बाईस घंटे हैं, उसमें आप जो मर्ज़ी करें, लेकिन ये कि आप दो तीन घंटे रोज़ाना पढ़ने की आदत बना लीजिए ताकि आप अपने कैरियर को ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर बना सकें। ठीक है बच्चों, खुदा हाफिज़।